सब्सक्राइब करें sigma youth engineers चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप देख सकें हमारी लेटेस्ट इंजीनियरिंग वीडियोस सबसे पहले।
हेलो गाइस, मैं दीपक वर्मा और आज हम बात करने वाले हैं कुछ इस टाइप के प्रोग्रामिंग वीडियो की। तो फ्रेंड, जैसे कि मेरे लास्ट वीडियोस रहे थे, आपको I hope समझ में आ रहा होगा और आपके अच्छे अच्छे मुझे कमेंट्स भी आ रहे हैं। अगर फ्रेंड्स आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो पहले हम आते हैं अपने प्रोग्राम पर। तो फ्रेंड देखिए, आज का प्रोग्राम because बहुत ईजी है और आप में से कुछ लोग के कमेंट्स के सर थोड़े ईजी प्रोग्राम्स को रन कराइए। तो आज हम इस प्रोग्राम में क्या करने वाले हैं, आज हम इस प्रोग्राम को कुल तीन पार्ट्स में कंप्लीट करने वाले हैं। तीन पार्ट कौन कौन से? पहले पार्ट में हम क्या करेंगे, एक सब प्रोग्राम बनाएंगे, इससे हम पॉकेट मिलिंग करेंगे सेंटर वाली। ओके फ्रेंड्स, सेकंड प्रोग्राम में हम बाहर की मिलिंग का एक प्रोग्राम बनाएंगे रफिंग का, और थर्ड हमारा होगा मेन प्रोग्राम। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं जल्दी जल्दी। तो फ्रेंड देखिए, पहला हमारा क्या है, पॉकेट मिलिंग सेंटर वाली। तो फ्रेंड यहाँ पर जो ऑफसेट था वो सेंटर से था। कौन सा ऑफसेट था? सेंटर से ऑफसेट था। तो हमारा प्रोग्राम जो बना वो बना हमारा O double zero twenty five. यहाँ पर फिर हमने G ninety one, G zero one, Z minus one और एफ थ्री हंड्रेड मीन्स हमने अपना टूल एक एम एम प्लंज करा लिया थ्री हंड्रेड फीट से। ठीक है friend, G zero one use करते हैं हम लीनियर के लिए, जब भी हमारा टूल लीनियर मूव करता है। आगे हम बात करते हैं जी नाइनटी एक्स फाइव पॉइंट जीरो। तो फ्रेंड इसका मीन्स क्या है, इसका मतलब फिर हमारा टूल यहां से यहां पर आ जाएगा। उसके बाद G zero three I minus five point zero और जे जीरो, तो मीन्स मेरा टूल यहां से लेकर यहां पर मूव करके वापस आ जाएगा। उसके बाद again G zero one X twelve point five, अब मेरा टूल मूव करके यहां से यहां पर आ जाएगा। फिर G zero three I minus twelve point five और जे जीरो मीन्स मेरा टूल यहां से दोबारा से घूमकर यहां पर वापस आ जाएगा। उसके बाद G zero one X twenty means मेरा टूल इस जगह पर आ जाएगा। ओके, और उसके बाद again G zero three I minus twenty J zero means मेरा टूल अगेन यहां पर घूमकर इस साइड आ जाएगा। अब फ्रेंड आपको कंफ्यूजन ना हो, ये हमारी मशीनिंग, हमको इस पार्ट की मशीनिंग करनी थी। मीन्स मैं चाहता हूं जो मेरी मशीनिंग मुझे मिले फिनिशिंग करके, वो मुझे यहां तक मिले। तो मैंने पांच का ऑब्जेक्ट लेके एक, because मेरा टूल टेन डाया का होगा, तो मैंने पांच का ऑब्जेक्ट लेके एक टूल पार्ट ड्रॉ कर लिया। इसलिए मुझे जी फोर्टी टू या जी फोर्टी वन का यूज नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने ऑटोमेटिकली पांच का ऑफसेट लेके चला है। अगर आप पांच का ऑफसेट नहीं लेते हो तो फिर आपको G forty one G forty two calculation करनी पड़ सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर हमने दिया G zero one X zero means मेरा टूल वापस ओरिजिन पर आ जाएगा और यहाँ मेरा पहला सब प्रोग्राम फिनिश हो गया एम नाइनटी नाइन से। चलिए फ्रेंड बात करते हैं सेकंड की। तो फ्रेंड सेकंड प्रोग्राम भी बहुत इजी होने वाला है हमारा। ये प्रोग्राम कुछ इस टाइप का चलेगा। कहाँ से चलेगा? मेरा टूल यहाँ पर आएगा, यहाँ से प्लंज करके फिर इस साइड घूमते हुए बाहर निकल जाएगा और वापस अपनी पोजीशन पर आ जाएगा। ये प्रोग्राम कुछ इस टाइप का होगा। कैसे होगा? स्टार्टिंग होती है O double zero twenty six, तो ये मेरा हो गया प्रोग्राम नंबर। अगेन प्लंज के लिए G ninety one, G zero one, Z minus one point zero और एफ थ्री हंड्रेड, मीन्स मेरा टूल एक एम एम प्लंज कर जाएगा थ्री हंड्रेड आरपीएम की स्पीड से। आगे हम बात करते हैं जी नाइनटी, तो हमारे एब्सोल्यूट स्टार्ट हो गया कोऑर्डिनेट। आगे फिर G zero three X sixty eight point three seven Y minus four और आर इलेवन, मीन्स मेरा टूल यहां से, ये जो दिख रहा है आर्क फ्रेंड, ये वाला आर्क, मीन्स मेरा टूल यहां से यहां पर कौन सा है sixty eight point three seven और वाई मेरा है फोर, माइनस के फोर, और ये रेडियस थी इलेवन, तो मेरा टूल यहां से यहां तक कटिंग करते हुए आ जाएगा। आगे हम बात करते हैं G zero one X forty five, means linear मेरा टूल कहां तक आएगा फ्रेंड, यहां तक, ये दे रखी लाइन, तो मेरा टूल लीनियरली यहां तक मूव करके आ जाएगा। Again G zero two X forty five Y four R four, means मेरा टूल इस वाले जो रेडियस दे रखा है इसको, तो फ्रेंड मेरा टूल कुछ इस पाथ को भी क्लियर कर देगा यहां तक। ओके फ्रेंड, चलिए उसके बाद क्या है फिर मेरा G zero one X sixty eight point three seven, means मेरा टूल ये वाली लाइन कट करते हुए जाएगा। और फिर उसके बाद क्या है फ्रेंड मेरा G zero three X seventy nine point one two Y seventeen point three six and R eleven, means मेरा टूल इस वाले आर्क को कट करते हुए चला जाएगा। फ्रेंड ये मेरा टूल पाथ है जिसको टूल फॉलो करने वाला है, याद रखना, मीन्स मेरा टूल इस मिडल पर चलेगा। टूल का डाया मेरा कितना है ट्वेल्व का, तो देखिए दिखा देता हूँ। ओके, थोड़ा दिक्कत कर रहा है, ये मेरा सिक्स का ट्वेल्व, तो देखो फ्रेंड दिख रहा है, तो मेरा टूल ऑटोमेटिकली फिनिशिंग कट करते हुए चलेगा, तो इसलिए मैं G zero one sorry G forty one या जी फोर्टी टू का यूज नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो एक और बार दोबारा से समझ लो कि मैंने क्या करा, मैंने ऑटोमेटिकली छः का ऑब्जेक्ट ले लिया यहाँ से, जिससे मैं जो भी पाथ एल फॉलो करूँ तो वो मेरे वर्क पीस को कट ना करे, मेरे वर्क पीस को मुझे जैसी कटिंग चाहिए वैसी ही कटिंग मुझे मिल जाए। ओके फ्रेंड, अगेन क्या था G zero two X seventy nine point one two Y minus seventeen point three six R eighty one, तो मीन्स मेरा टूल वापस इस पोजीशन पर आ जाएगा। अगेन एम नाइनटी नाइन से मेरा दूसरा सब प्रोग्राम खत्म हो गया। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं दोनों सब प्रोग्राम बना चुका हूँ। अब इन प्रोग्राम को मेन प्रोग्राम में रन करना है, वो कैसे करेंगे हम, स्टार्ट होता है ओ डबल जीरो ट्वेंटी सेवन, तो ये मेरा एक प्रोग्राम नंबर आ गया मेन प्रोग्राम। इससे मैं यूज करता हूँ जी सेवनटीन प्लेन डिफाइन करने के लिए कि मेरा एक्स वाई प्लेन में कटिंग होने वाली है। जी ट्वेंटी वन मेरा मैट्रिक यूनिट सिस्टम होगा, मीन्स मैं एम एम में कैलकुलेशंस करने वाला हूँ सारी। जी फोर्टी अगर मैंने कोई टूल नोज कंपनसेशन रेडियस दे रखी है तो वो मेरी यहाँ पर हट जाए। अगेन जी फोर्टी नाइन अगर मैंने कोई हाइट कंपनसेशन दे रखी है तो वहां पर हट जाए। जी फिफ्टीन अगर मैंने कोई पोलर कोऑर्डिनेट यूज कर रखे हैं तो वो भी हट जाए। जी नाइनटी मेरे एब्सोल्यूट के लिए कोऑर्डिनेट के लिए। चलिए बात करते हैं G forty four, G fifty four, तो जी फिफ्टी फोर मेरा है कोऑर्डिनेट सिस्टम मशीन का, जिससे मैं यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर मेरा जो टूल था वो जेड हंड्रेड पर आ जाएगा। उसके बाद मैं T zero one means tool one को कॉल करता हूँ और एम जीरो सिक्स से टूल चेंज कर देता हूँ।
आगे मैं बात करता हूँ एम जीरो थ्री, मैं स्पिंडल को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेशन देता हूँ, कितने स्पीड से, 2000 आरपीएम की स्पीड से। आगे हम बात करते हैं G zero X zero Y zero Z one point zero, means मेरा जो टूल था वो सेंटर पर आ जाएगा। कहां पर आ जाएगा? सेंटर पर, बट एक एम एम ऊपर रहेगा। इसको जीरो पर लाने के लिए मैं G zero one Z zero F three hundred का यूज करता हूं। फ्रेंड यहां पर आप कभी भी जी जीरो का यूज मत करना, वरना चांसेस रहेंगे आपका टूल कोलाइड करके टूट भी सकता है या आपके वर्क पीस को डैमेज कर सकता है। ये मेरा रिकमेंडेशन है, जब भी आप टूल को जीरो पोजीशन पे लेके जाओ जेड में, तो वहां पे आप जी जीरो वन का यूज करो और उसमें फीड अपने अकॉर्डिंग आप दे सकते हो। फिर मैं कॉल करता हूं एम नाइनटी एट सब प्रोग्राम को। कौन से सब प्रोग्राम को friend? P five double zero twenty five. मैं चाहता हूं मेरा प्रोग्राम पांच बार, पी फाइव मीन्स पांच बार रिपीट हो। कौन सा program? Double zero five twenty five वाला जो प्रोग्राम हमारा ये था ना, O double zero twenty five. तो फ्रेंड हम ओ को नहीं लिखते, हम डबल जीरो जो चार डिजिट होती हैं हम उन चार डिजिट को लिखते हैं। कहाँ गया हमारा पी फाइव, हाँ ये क्या अपना डबल जीरो ट्वेंटी फाइव। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारा हमने पांचवा प्रोग्राम कॉल कर लिया। अगेन मैं जी जीरो जेड हंड्रेड पे जाता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरा टूल वापस हंड्रेड ऊपर चला जाए एम एम। फिर मैं एम जीरो फाइव से स्पिंडल स्टॉप करता हूँ, टी जीरो टू से दूसरे नंबर के टूल को कॉल करता हूँ और एम जीरो सिक्स से उसको टूल चेंज कर लेता हूँ। अगेन एम जीरो थ्री से स्पिंडल रोटेशन स्टार्ट करता हूँ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, फिर एस फिफ्टीन हंड्रेड से फिफ्टीन हंड्रेड आरपीएम की मैं स्पीड दे देता हूँ। Again friend G zero X seventy nine point one two Y minus के seventeen point three six Z one point zero. तो मैं चाहता हूँ मेरा टूल कुछ इस साइड, मेरा टूल कुछ इस पॉइंट पर आ जाए, जिस पॉइंट पर मैंने क्लिक किया मेरा टूल इस पॉइंट पर आ जाए। अब मैं चाहता हूँ जी जीरो वन जेड जीरो और एफ टू हंड्रेड मीन्स मेरा टूल जेड जीरो पर चला जाए। और again friend M ninety eight से मैंने सब प्रोग्राम कॉल कर दिया। पी फाइव फाइव टाइम्स में रन कराना चाहता हूँ, कौन सा प्रोग्राम? डबल जीरो ट्वेंटी सिक्स, जो प्रोग्राम हमने राइट किया था ये वाली कटिंग का। ओके फ्रेंड, ये प्रोग्राम मेरा पांच बार यहाँ पर रन कर जाएगा। अगेन जब ये प्रोग्राम रन कर जाए उसके बाद क्या चाहता हूँ, मेरी machine G zero Z two point zero means दो एम एम पर आ जाए वर्क पीस से ऊपर। उसके बाद जी सिक्सटी एट मीन्स मैंने रोटेशन कोऑर्डिनेट यूज कर लिए, यहाँ पर मैंने क्या यूज कर लिया, रोटेशन कोऑर्डिनेट। तो मेरे जो कोऑर्डिनेट थे वो रोटेट कर जाएंगे कितने एंगल पर, इसका जो सेंटर होगा वो होगा X zero Y zero, means जो रोटेशन होगा वो रोटेशन होगा इस सेंटर के अबाउट, जो एक्सिस रोटेट करेंगे रोटेट करेंगी एक्स जीरो वाई जीरो के अबाउट कितनी डिग्री पर, आर सिक्सटी में सिक्सटी डिग्री एंगल पर। तो फिर मैं फ्रेंड इसकी जगह पर आ जाऊंगा, कहाँ जाऊंगा, ये वाला मेरा सिक्सटी डिग्री पर है। देखते हैं G zero one Z zero F two hundred, तो अगेन मेरा टूल जेड जीरो पर आ जाएगा टू हंड्रेड की फीड के साथ। फिर अगेन मैं एम नाइनटी एट सब प्रोग्राम को कॉल करता हूँ, कौन से कितनी बार, पांच बार, कौन से प्रोग्राम को, डबल जीरो ट्वेंटी सिक्स वाले प्रोग्राम को। Again G zero Z two point zero, फिर दोबारा मैं टूल वापस आएगा। अगेन मैं फिर यहाँ पे आ जाऊंगा, कहाँ पे आ जाऊंगा फ्रेंड, यहाँ पर कैसे आऊंगा, G sixty eight X zero Y zero R twenty means ये जो मेरा एंगल है वो वन ट्वेंटी का है। अगेन मैं जेड जीरो पर जाऊंगा और फाइव बार उसी सेम प्रोग्राम को रन कराऊंगा और फिर वापस से जेड टू पर आ जाऊंगा। यहाँ पर फ्रेंड दोबारा से वापस आ गया, फिर सिक्सटी एट का यूज करूंगा, कहाँ पर कितनी बार वन एट्टी, मीन्स अब मेरा वन एट्टी, तो मेरे को ये वाला ये दिख रहा है फ्रेंड, ये वाली मुझे कटिंग यहाँ पर मिल जाएगी। अगेन जेड जीरो पर आना है टू हंड्रेड की स्पीड से, पांच बार प्रोग्राम को रन करना है ट्वेंटी सिक्स वाले को और फिर टू पॉइंट जीरो मेरे को वापस ऊपर आ जाना है। वापस ऊपर आकर फिर क्या करना है फ्रेंड, आर टू फोर्टी पर हमको रोटेट करना है। कहाँ पर, मीन्स यहाँ से लेकर ये जो एंगल है वो है हमारा टू फोर्टी का। तो फ्रेंड मेरा फिर टूल यहाँ पर आ जाए कहीं, फिर अगेन जेड जीरो पर प्लंज कराऊंगा पांच बार, सब प्रोग्राम को रन कराऊंगा और फिर वापस जेड टू पॉइंट जीरो पर मैं आ जाऊंगा। अगेन फ्रेंड मेरा ये वाला जो रह गया, ये तो पॉकेट रह गई फ्रेंड, ये हमारा जीरो डिग्री पर था, ये सिक्सटी, वन ट्वेंटी, वन एट्टी, टू फोर्टी और थ्री हंड्रेड। तो फ्रेंड यहाँ पर मैंने थ्री हंड्रेड पर मैं टूल को लिया आया। G sixty eight X zero Y zero हमारे सेंटर हो गए, are three hundred, three hundred हमारा हो गया angle. Again G zero one Z zero F two hundred means Z zero पर आ गया। एम नाइनटी एट से सब प्रोग्राम को कॉल किया, पी फाइव पांच बार रन करना है, डबल जीरो ट्वेंटी सिक्स सब प्रोग्राम नंबर हो गया। ये मीन्स मेरी पूरी मशीनिंग हो चुकी है। उसके बाद मैं जी जीरो से Z hundred means Z hundred M M ऊपर चला जाता हूँ अपने वर्क पीस से, और एम जीरो फाइव से स्पिंडल स्टॉप करता हूँ, एम थर्टी से अपने प्रोग्राम को ऑफ कर देता हूँ। तो फ्रेंड कुल मिला के हमारे तीनों प्रोग्राम यहाँ पर बन चुके हैं। ओके फ्रेंड, चलिए इन दोनों को बंद करते हैं, इन दोनों का यूज़ नहीं है। ओके, जो चेंजेस थे मैंने सेव कर दिए हैं जिससे कोई दिक्कत ना हो। चलिए फ्रेंड अब हम बात करते हैं सी एन सी सिमुलेटर की। तो फ्रेंड मैं इसको बंद कर देता हूँ, आपको दोबारा से चला के दिखाऊंगा। तो जब भी फ्रेंड आप सी एन सी सिमुलेटर को रन करते हो तो पहले आपके पास कुछ इस टाइप का डायलॉग बॉक्स ओपन होता है। यहाँ जो मैं मशीन यूज़ कर रहा हूँ वो होगा मेरा fanuc O M system. Okay, इसको मुझे रन करना है। रन करके कुछ इस टाइप का ये मेरा आने वाला है। थोड़ा वेट करते हैं। सबसे पहले हमें मशीन की इमरजेंसी बटन को ऑन करना है जिससे इमरजेंसी हट जाए। फिर हमको अपने रोटेट प्रोटेक्शन को ऑफ करना है की लगाकर, और फिर हमको क्या करना है, प्रोग्राम में आना है, एडिट मोड में जाना है और डायरेक्टरी में आना है। तो पहले जो मेरा प्रोग्राम था वो था मेरा O double zero twenty five. Friend जब भी आप प्रोग्राम को लिखो तो आप कोशिश करें कि आपके पास उसकी नोटपैड फाइल लैपटॉप या कंप्यूटर में अवेलेबल हो, जिससे आप उस फाइल को डायरेक्टली ही इंसर्ट कर सकते हो। तो दिखाता हूं मैं आपको। देखिए फ्रेंड मेरे पास O double zero twenty five, O double zero twenty six, O double zero twenty seven, मेरे पास तीनों फाइल नोटपैड फाइल में पड़ी हुई हैं। आप चाहो तो डॉट एन सी लगा के वर्ड पैड फाइल भी कर सकती हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये dot N C file word pad में आपकी खुल जाती है। जो भी आपको सुटेबल हो आप वाली फाइल यूज़ कर सकते हो, बट एन सी और टेक्स्ट होनी चाहिए, ठीक है। कैसे करते हैं, तो मैं पहले टाइप करता हूँ O double zero twenty five.
और मैं आपको एंटर करना, अगर प्रोग्राम यहाँ पर डायरेक्टरी में नहीं है तो आपको एंटर करना है, और अगर डायरेक्टरी में है तो आपको O search means operation search करना है। फिर फ्रेंड आपको फाइल पर आना है, ओपन पर आना है, और जहाँ भी आपकी फाइल पड़ी हो, पहले यहाँ पर दे रखा है फाइल टाइप प्रोजेक्ट फाइल, तो यहाँ पर आप कर लेना इसको dot C N C, dot N C और डॉट टी एक्स टी। तो यहाँ पर आपकी सारी फाइल शो हो जाएंगे। अब आपको जो भी फाइल ओपन करनी है उस पर क्लिक करना है और ओपन पर क्लिक कर देना है। तो देखिए फ्रेंड आपकी कुछ इस टाइप से पूरी फाइल ओपन हो जाएगी। मीन्स आपको दोबारा से मशीन के अंदर टाइपिंग नहीं करनी पड़ेगी सी एन सी सिमुलेटर के अंदर। तो फ्रेंड इसमें आपका एक प्लस पॉइंट भी है कि बार बार टाइपिंग का आपका झंझट खत्म हो जाएगा। आप डायरेक्ट पहले प्रोग्राम को ऑटो कैड में बना के और नोटपैड पे लिख लें और फिर उसको डायरेक्ट इंसर्ट करा दें। ओके फ्रेंड्स, ये आपके शॉर्टकट की एक बात थी, आप इसको याद रखना, ठीक है। चलिए तो फ्रेंड कुछ इस टाइप से ही आपको मैं अगेन प्रोग्राम पे आता हूँ, कौन से वाले पर, डायरेक्टरी में आता हूँ और मैं सर्च करता हूँ O double zero twenty six, search करा, अगेन मुझे सेम प्रोसेस दोहराना है और मैं फाइल को ओपन करूंगा ट्वेंटी सिक्स वाली को। इसी टाइप से फ्रेंड आपको तीसरी फाइल भी ओपन करनी है तो उसे हम ओपन करके नहीं दिखा रहा हूँ, आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हो। तो बस मैं उस प्रोग्राम पर आ जाता हूँ, मेरा प्रोग्राम था डायरेक्टरी में O double zero twenty seven, मैं इसको सर्च कर लेता हूँ। तो फ्रेंड ये मेरा मेन प्रोग्राम आ चुका है। चलिए आज फ्रेंड हम बात करेंगे जो हमारा स्टॉक होगा वो स्क्वायर ना होके हमारा होगा सिलिंड्रिकल शेप में। तो सिलिंड्रिकल शेप का हम स्टॉक कैसे लेते हैं, चलिए पहले स्टॉक में आते हैं, stock size and W C S पर आते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर ऊपर दे रखा है बॉक्स और सिलेंडर, तो मैं सिलेंडर पर क्लिक कर लेता हूँ। अगर आपको कलर चेंज करना है, मैं चाहता हूं कि मेरा कलर जो हो वो डिफरेंट आए, कैसा कलर आए, मैं चाहता हूं मेरा कलर आए कुछ ब्लू कलर सही रहेगा फ्रेंड, चलो इस बार ब्लू कलर ट्राई करते हैं, ठीक है। और जो मेरी हाइट होगी वो 60 एम एम की होने वाली है और जो मेरा डाया होगा वो 150 एम एम का होने वाला है। ओके तो फ्रेंड देख सकते हो मेरा कुछ इस टाइप का आ गया, वेरी गुड। चलिए आगे आते हैं और हम बात करते हैं टूल की। तो टूल मैनेजमेंट में आके हम दो टूल यूज करते हैं। पहला हमारा टूल कौन सा है, इसको एडिट करते हैं। मेरे टूल का डायामीटर 10 का और हाइट मेरी होगी 80 की। इसको मैं करता हूं ओके और इसको मैं ऐड इनटू मैगजीन में जाके टूल स्टेशन 1 पर ऐड कर लेता हूं। सेकंड जो मेरा टूल है वो उसकी डाया होगी 12 की और हाइट होगी अगेन फ्रेंड 80 की। अगर आपकी हाइट छोटी बड़ी है तो वहां आपको हाइट कंपनसेशन यूज करना पड़ता है, जी फोर्टी थ्री का यूज करना पड़ेगा। जी फोर्टी थ्री एच वन लिखना है आपको और कुछ भी नहीं करना होता जहां भी आपका टूल चेंज होता है। चलिए फ्रेंड ओके करते हैं और इसको हम ऐड करते हैं टूल स्टेशन 2 पर। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारे दोनों टूल सेट हो चुके हैं। अब पहले टूल को हम माउंट कर लेते हैं अपने स्पिंडल में। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पर पहला टूल हमारा माउंट हो रहा है। जैसे ही फ्रेंड हमारा पहला टूल माउंट हो जाता है तो मीन्स अब हम ओके कर देना है और बाहर आ जाना है। चलिए फ्रेंड, अब हम आते हैं स्टॉक में और रैपिड पोजीशन पे आके, बिकॉज हमको सेंटर पे ही मिलेगा तो ओके कर देते हैं, तो हमारा टूल सेंटर पर मूव कर जाता है। अब हमको ऑफसेट सेटिंग करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी? ऑफसेट सेटिंग। तो ऑफसेट सेटिंग में आ जाओ, कहाँ पे आ जाओ? वर्क ऑफसेट सेटिंग में आ जाओ। यहाँ पर आपको एक्स जीरो टाइप करना है, then measure, Y zero type करना है, then measure, Z zero type करना है, देन मेजर। फ्रेंड याद रखें जी फिफ्टी फोर वाला जो सेकंड कॉलम है उसमें सारे कोऑर्डिनेट जीरो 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 होने चाहिए। जी फिफ्टी फाइव में जीरो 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 होने चाहिए और जी फिफ्टी सिक्स में जीरो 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 होने चाहिए। अगर यहाँ कोई भी हंड्रेड, टू हंड्रेड या ट्वेंटी फिफ्टी आ गया तो कहीं ना कहीं आपका वर्क पीस मशीनिंग में गड़बड़ कर जाएगा और बहुत गंदी वाली गड़बड़ करेगा। आपको समझ में नहीं आएगा आपने क्या दिक्कत की है, बट दिक्कत आ रही होगी। तो फ्रेंड हमारा सारा काम हो चुका है। अब हम देंगे रेफरेंस। कैसे रेफरेंस देंगे? हम रेफरेंस टैब को दबाएंगे, पहले जेड में रेफरेंस देते हैं, पहले बताया था जेड में प्लस दबा देंगे, तो मीन्स मेरा जेड में रेफरेंस मशीन चली जाएगी अपने रेफरेंस पोजीशन पर जा चुकी है। फिर हम बाय में रेफरेंस देते हैं। आप चाहो तो पहले एक्स में भी दे सकते हो, मशीन आपको मना करने वाली नहीं है बिल्कुल भी। चलिए वाई में हो गया, देन एक्स में रेफरेंस देते हैं हम। तो बस फ्रेंड हमारे रेफरेंस का काम खत्म हो गया। तो मैं इसको गायब कर देता हूँ और मैं इसको भी थोड़ा गायब कर देता हूँ। मैं यहाँ पर ले आता हूँ ऑटो मोड पर और मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ जिससे हमको प्रॉपर दिख सके। चलिए फ्रेंड यहाँ पर हमको अच्छा व्यू आएगा। एक थोड़ा इसको ऊपर ले जाते हैं टेबल को, इससे प्रॉपर दिख सके हमको। ओके फ्रेंड, ओके। अब मैं यहाँ पर रन करने वाला हूँ इससे। जैसे ही आप रन करते हो आपको देखना है, देखिए फ्रेंड ये आपकी कटिंग करना स्टार्ट कर चुका है। तो फ्रेंड ये देख सकते हो आप कितनी खूबसूरती से कटिंग करता है धीरे धीरे करके। ये भी अच्छा लग रहा है वर्क पीस का। तो मतलब आप जब भी चाहो वर्क पीस के कलर को चेंजेस कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, जिससे आप बोर हो गए हो कभी एक कलर को देख देख के तो दूसरा कलर चेंज कर लो। तो फ्रेंड दूसरी बार हो चुका है, फिर हमारा चलेगा तीसरी बार प्रोग्राम। ओके, फोर्थ टाइम चलेगा प्रोग्राम अब हमारा, और लास्ट हो गया फ्रेंड, सॉरी पांच बार हो गया, मैंने गौर नहीं किया होगा। चलिए फ्रेंड अब हमारा टूल चेंज हो रहा है T zero two M zero six से, अगेन एम जीरो थ्री से हमारा स्पिंडल स्टार्ट हो गया। और देखिए फ्रेंड ये हमारा पहली बार हमने जो कॉल किया था वाई जीरो पर हमारा प्रोग्राम रन कर रहा है। कितनी बार रन करेगा? पांच बार। तीन बार हो चुका है, चार बार हो गया और लास्ट पांच बार। अब जाएगा हमारा वाई सिक्सटी पर चला गया। वेरी गुड। देखिए वन टाइम्स, टू, थ्री। जब तक फ्रेंड आप वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दें तो प्रोग्राम कंप्लीट हो रहा है। और फ्रेंड अगर कोई अच्छी से कमेंट हो तो मुझे ज़रूर लिख के दें, या फ्रेंड अगर आप चाहते हो आपके पास कोई पार्ट है जिसकी प्रोग्रामिंग मुझे करके दिखानी है तो आप मुझे वो पार्ट भी सेंड कर सकते हो, मैं उस पर भी प्रोग्रामिंग बनाने की कोशिश करूंगा। बट कुछ हो इंटरेस्टिंग जिससे सबको देखने में भी अच्छा लगे और मुझे बनाने में भी अच्छा लगे। ओके फ्रेंड, चलिए तीसरे चौथे पार्ट पॉकेट कट रही है हमारी, ये गई बस, लास्ट हो गया हमारा। अगेन हमारा आएगा 240 पर, 240 वाली कटिंग हो, होने जा रही है। और फ्रेंड आप मुझे ज़रूर लिखें क्या मैं इसकी प्रोग्रामिंग को पावर पॉइंट पे करके दिखाऊं या नहीं। जो इससे लास्ट वीडियो आई थी सेकंड वाली, उसकी पावर मिल की वीडियो आपको शायद आज शाम तक या कल सुबह तक मिल जाएगी, या फिर शायद आज सुबह आ चुकी हो। Okay friend, sigma youth engineers के चैनल पर चले जाना, वहाँ पर आपको वाली वीडियो मिल चुकी हुई पावर मिल की। अगर फ्रेंड आप इस वीडियो की पावर मिल की वीडियो बनानी है या नहीं, आप मुझे लिख के ज़रूर बताएं। तो चलिए फ्रेंड्स, बात मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you friends.